Hello everyone, welcome to wifistudy which a part of Unacademy group. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होंगे। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना और अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा और वीडियो को शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। दोस्तों टेलीग्राम ग्रुप अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो Saurabh Malik ऑफिशियल नाम से है, इसको ज्वाइन कर लेना। यहाँ पे आप लोगों को हर एक वीडियो की पीडीएफ और Unacademy की फ्री क्लासेस के लिंक मिल जाएंगे। डेली स्पेशल क्लासेस यानी कि फ्री क्लासेस के जो टाइमिंग है, दिन में ढाई बजे और रात में ग्यारह बजे दो स्पेशल क्लासेस होती हैं, इनको जरूर देख लिया करें। दोस्तों Unacademy प्लस के सारे बेनिफिट जैसे कि live classes, weekly test, structured course, unlimited access और भी सारे बेनिफिट आपको मिल जाते हैं जब भी आप Unacademy पर किसी भी कैटेगरी में कोई भी सब्सक्रिप्शन ज्वाइन करते हैं। Unacademy पर अभी एक ऑफर चल रहा है जिसमें आपको बीस परसेंट का ऑफ मिल जाएगा सभी कोर्सेज पर, और इसमें कोड आपको यूज करना है STUDY10, इससे आपको ये डिस्काउंट मिल जाएगा। बाकी ये कोड सभी कैटेगरीज में एप्लीकेबल है। दोस्तों इसमें भी आप लोग एनरोल कर सकते हैं crack SSC exam 2022 with PYQs and selection wise test में। इसमें आप 5000 तक का गिफ्ट वाउचर जीत सकते हैं। सफलता बैच 20 अप्रैल से स्टार्ट हो चुका है, टैलेंट बैच आपका 27 अप्रैल से स्टार्ट हो रहा है, तो इन दोनों में भी एनरोल कर सकते हैं। कोड STUDY10 ही रखना है। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के लिए भी कोड दोस्तों STUDY10 अप्लाई करना है। आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के फीचर है priority in doubt solving, priority in live classes. बाकी सारे टेस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट है SSC कैटेगरी में, आप इनको देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो को, प्लीज़ पूरा एंड तक देखिएगा।
दोस्तों जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि इस वीडियो में हम कृषि क्रांति यानी कि एग्रीकल्चर रिवॉल्यूशन से संबंधित चीज़ें कवर करेंगे और बहुत सारे क्वेश्चन भी कवर करेंगे जो कि एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो देखिए सबसे पहले आप लोगों को पता होना चाहिए एग्रीकल्चर रिवॉल्यूशन है क्या। तो देखिए कृषि क्रांति से तात्पर्य है कि कृषि में होने वाले महत्वपूर्ण परिवर्तन, ठीक है, जिसमें खोज, कोई नई खोज होना, आविष्कार होना या नई तकनीकी को लागू करना, ठीक है। The agriculture revolution refers to the significant change in the agriculture that occurs when there are discoveries, invention, new technologies implemented. तो ये आपका आ, क्या हो जाता है, एग्रीकल्चर रिवॉल्यूशन है, ठीक है। एग्रीकल्चर रिवॉल्यूशन का मतलब क्या है, एग्रीकल्चर रिवॉल्यूशन लाने की जरूरत क्या पड़ी दोस्तों? इससे मतलब ये है कि जब उत्पादन में वृद्धि करनी होगी, वो किसी भी, जैसे वाइट रिवॉल्यूशन किससे संबंधित है, मिल्क से संबंधित है। तो वाइट रिवॉल्यूशन मिल्क से संबंधित इसलिए है दोस्तों क्योंकि उस टाइम पे जो मिल्क का प्रोडक्शन है वो बढ़ाने के लिए जितने भी स्टेप्स लिए गए हैं, जितने भी तौर तरीके हो सकते हैं मिल्क के प्रोडक्शन को बढ़ाने में, वो उस टाइम पे लिए गए हैं। तो वो आपका क्या हो गया, एग्रीकल्चर रिवॉल्यूशन का एक पार्ट हो गया मिल्क, या जिसमें जिसको हम बोलते हैं वाइट रिवॉल्यूशन, ठीक है, जिसमें दूध के प्रोडक्शन को बढ़ाने के जो भी टेक्नोलॉजी का यूज कर सकते हैं जिस भी तरीके से, ठीक है। तो उत्पादन में के तरीके बदलते हैं और उत्पादन दर में वृद्धि करते हैं। भारत में विभिन्न कृषि क्रांतियां हुई हैं दोस्तों, वो कौन-कौन सी हुई हैं एक बार देख लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पे आता है प्रोटीन रिवॉल्यूशन, ठीक है। प्रोटीन रिवॉल्यूशन दोस्तों, इसमें हाई प्रोडक्शन, ठीक है, जिसमें technology drive second green revolution भी इसको कहा जाता है। तो हाई प्रोडक्शन इसमें आ करना था और ये जो है इसके मैं आपको फादर बताने वाला हूँ और एसोसिएट यानी कि किस पर्सन से एसोसिएट है। तो जो प्रोटीन रिवॉल्यूशन है वो किसने शुरू किया था दोस्तों? पीएम नरेंद्र मोदी और अरुण जेटली जी ने, ठीक है। तो ये आप लोगों को याद रखना है। स्टार्टिंग में मैं आपको सारी जितने भी रिवॉल्यूशन है वो कवर करा देता हूं, उसके बाद इनसे संबंधित जितने भी क्वेश्चंस होंगे वो कवर कराऊंगा। सेशन पूरा एंड तक देखिएगा और अगर आपको सेशन पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर देना। और देखिए मेरी स्पेशल क्लासेस देख लिया करें दोस्तों, क्योंकि Unacademy पर मैं एक घंटे का लाइव सेशन लेता हूँ, आप वहाँ पर मेरा पूरा सेशन देख सकते हैं दिन में ढाई बजे और रात में ग्यारह बजे, याद रखिएगा रात में ग्यारह बजे SSC कैटेगरी में। देखिए येलो रिवॉल्यूशन दोस्तों, येलो यानी कि ऑयल सीड प्रोडक्शन से संबंधित है, जिसमें मस्टर्ड सीड, सनफ्लावर, सनफ्लावर आपको पता है येलो कलर का होता है, मस्टर्ड सीड भी आपका कैसे होते हैं, येलो होते हैं, ठीक है ना। यानी कि जो आ, आ, हम बोलते हैं सरसों का तेल कैसा होता है दोस्तों, येलो कलर का होता है। तो आप इसको डायरेक्टली रिलेट करके याद रख सकते हैं, ठीक है। और इसके जो फादर और पर्सन एसोसिएटेड है वो है सेम पितोदरा, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर अगर आपसे पूछा जाए कौन हो जाएगा, फादर ही हो जाएंगे, ठीक है। और येलो रिवॉल्यूशन किससे संबंधित है, oil seed production, specially mustard and sunflowers. अगला आता है ब्लैक रिवॉल्यूशन। देखिए ब्लैक रिवॉल्यूशन आप सीधा सीधा पेट्रोलियम प्रोडक्ट से आ जाएगा, पेट्रोलियम उत्पादन से आ जाएगा, ये आप लोग को याद रखना है, ठीक है। जिसके ये फादर और एसोसिएटेड पर्सन नहीं है दोस्तों, वो एग्जाम में आते भी नहीं है और ये अवेलेबल भी नहीं है, ठीक है ना। तो इन चीज़ों को छोड़ देना। कभी आप पूछो कि सर आपने तो ये इनके एसोसिएट पर्सन नहीं बताया ब्लैक रिवॉल्यूशन के, ठीक है। अगला आता है ब्लू रिवॉल्यूशन। देखिए ब्लू रिवॉल्यूशन संबंधित है दोस्तों आपका फिश प्रोडक्शन से, और इसके फादर और पर्सन है, एसोसिएटेड पर्सन है अरुण, डॉक्टर अरुण कृष्णा। तो ये आप लोग को याद रखना है, ब्लू रिवॉल्यूशन फिश से है, ठीक है। तो आप इसको कैसे भी याद कर सकते हैं, मतलब बेसिकली याद करना है। और अभी मैं इनसे संबंधित ही क्वेश्चन पूछने वाला हूँ। ब्राउन रिवॉल्यूशन दोस्तों, ब्राउन लेदर, कोको और नॉन कन्वेंशनल प्रोडक्ट से आ जाएगा, चमड़ा, कोको, गैर परंपरागत उत्पादन से संबंधित है ब्राउन रिवॉल्यूशन। अगला क्वेश्चन आता है आपका गोल्डन फाइबर रिवॉल्यूशन। ध्यान से सुनिएगा, यहाँ पे तो था, सॉरी अभी था कौन सा गोल्डन फाइबर आ गया, हाँ गोल्डन रिवॉल्यूशन। देखिए ध्यान से सुनिएगा, ये है गोल्डन फाइबर रिवॉल्यूशन और ये है आपका गोल्डन रिवॉल्यूशन, दोनों अलग अलग है। गोल्डन फाइबर की अगर बात की जाए तो वो जूट प्रोडक्शन से संबंधित है, ठीक है। गोल्डन फाइबर रिवॉल्यूशन की बात की जाए तो जूट प्रोडक्शन से संबंधित है। अगर आपसे गोल्डन रिवॉल्यूशन की बात की जाए तो फ्रूट, हनी और हॉर्टिकल्चर डेवलपमेंट से संबंधित है, ठीक है। जिसके जो फादर या फिर पर्सन एसोसिएट कौन है, नृपत तुतुज इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा अगर फादर या फिर एसोसिएट पर्सन पूछे जाए। बट दोनों में डिफ्रेंशिएट जरूर कर लेना कि गोल्डन रिवॉल्यूशन और गोल्डन फाइबर रिवॉल्यूशन, ठीक है। चले अगला आता है ग्रे रिवॉल्यूशन। दोस्तों ग्रे रिवॉल्यूशन है फर्टिलाइजर से, green revolution related with fertiliser, तो ये आप लोगों को याद रखना है। चले अगला क्वेश्चन आता है आपका पिंक रिवॉल्यूशन। देखिए पिंक रिवॉल्यूशन काफी इंपॉर्टेंट है। पिंक रिवॉल्यूशन दोस्तों रिलेटेड था ओनियन प्रोडक्शन से, ठीक है, फार्मिकल्चर और प्रोडक्शन से, यानी कि इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा अगर आपसे पूछे पिंक रिवॉल्यूशन किससे संबंधित है तो ये प्याज उत्पादन, ठीक है, फार्मेस्यूटिकल्स और झींगा उत्पादन से भी है। ये भी अगर आपके एग्जाम में पूछा जाए तो कि पिंक रिवॉल्यूशन किस संबंधित है और ऑप्शन में झींगा उत्पादन हो तो झींगा उत्पादन भी आप लोगों को आंसर लगा देना है। अगर इसके फादर और एसोसिएट पर्सन की बात की जाए तो दुर्गेश पटेल दोस्तों यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। Pink revolution related with Durgesh Patel, यानी कि फाउंडर या फादर या फिर एसोसिएटेड पर्सन कैसे भी करके आपसे आपके एग्जाम में पूछ सकते हैं। और चिंता मत करिए, अभी जो क्वेश्चन है ये मैं आपको इस तरीके से करा रहा हूँ, ये अभी आपको 25 क्वेश्चन की फॉर्म में भी कराए जाएंगे, ठीक है, 25 क्वेश्चन की फॉर्म में इसी तरीके से कराए जाएंगे। आपका क्वेश्चन है कि एवरग्रीन रिवॉल्यूशन, सदाबहार क्रांति दोस्तों, तो एवरग्रीन रिवॉल्यूशन है आपका overall production of agriculture, overall production of agriculture. और ये दोस्तों स्टार्टेड हुआ था इलेवेंथ फाइव ईयर प्लान में, ठीक है, योजना में शुरू किया गया था, ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में। आपका आता है सिल्वर रिवॉल्यूशन। देखिए सिल्वर रिवॉल्यूशन जो होगा वो एग प्रोडक्शन, पोल्ट्री प्रोडक्शन से संबंधित होगा और ये शुरू किया गया था दोस्तों किसके द्वारा, इंदिरा गांधी जी द्वारा शुरू किया गया था। सिल्वर फाइबर, अब ध्यान से सुन लेना, एक तो है सिल्वर रिवॉल्यूशन, एक है सिल्वर फाइबर। तो फाइबर का आते ही आपके दिमाग में आ जाना चाहिए या तो कपड़े की बात हो रही है या फिर कुछ धागे की बात हो रही है। तो सिल्वर फाइबर रिवॉल्यूशन आपका किससे हो जाएगा, कॉटन से संबंधित हो जाएगा, ये आप लोगों को याद रखना है। रेड रिवॉल्यूशन, भाई देखिए red revolution meat production directly आप रिलेट कर सकते हैं और टमाटो प्रोडक्शन से रिलेट कर सकते हैं, ठीक है, टोमेटो भी रेड होता है, मीट भी रेड होता है, तो red revolution related with meat production, tomato production. और इसके अगर मैं बात करूं दोस्तों फादर और पर्सन एसोसिएट विद, तो विशाल तिवारी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। रेड रिवॉल्यूशन के फादर कौन है, विशाल तिवारी। चलिए रिवॉल्यूशन, राउंड रिवॉल्यूशन दोस्तों किससे है, पोटैटो से, क्या बात है, ठीक है। अगला आता है ग्रीन रिवॉल्यूशन। ग्रीन रिवॉल्यूशन दोस्तों फूड ग्रेन, ठीक है, और इसके जो है यहाँ पे अगर मैं फादर की बात करूं तो अगर दोस्तों पूछा जाए कि ग्रीन रिवॉल्यूशन इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुन लेना, ग्रीन रिवॉल्यूशन की अगर पूछा जाए कि इंटरनेशनल फादर कौन है, यानी कि सबसे पहले दुनिया में सबसे पहले किसने ग्रीन रिवॉल्यूशन स्टार्ट किया था, तो वो तो है कौन, नॉर्मन बोरेलोंग हो जाएंगे। और अगर पूछा जाए कि भारत में किसने शुरू किया था तो एम एस स्वामीनाथन इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा।
ठीक है, इंडिया में एम एस स्वामीनाथन आपका आंसर हो जाएगा। रिवोल्यूशन आता है दोस्तों व्हाइट रिवोल्यूशन, और इसको व्हाइट रिवोल्यूशन को ऑपरेशन फ्लड भी कहा जाता है। व्हाइट रिवोल्यूशन को ऑपरेशन फ्लड भी कहा जाता है, तो प्लीज इसको जरूर ध्यान रखिएगा, क्योंकि क्योंकि ये क्वेश्चन ऐसे भी पूछ लिया जाता है कि ऑपरेशन फ्लड किससे संबंधित है, तो मिल्क प्रोडक्शन से। और व्हाइट रिवोल्यूशन आप डायरेक्टली रिलेट कर सकते हैं व्हाइट को मिल्क से, तो मिल्क से हो जाएगा। ठीक है, वर्गीस कुरियन दोस्तों यहाँ पे हो जाएगा इसके फादर या फिर पर्सन एसोसिएट विद। ठीक है, तो ये आप लोगों को याद रखना है। अब यहाँ से मेरा क्वेश्चन आते हैं दोस्तों, ये तो थे मैंने देखे आपको डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में चीजें करा दी। ठीक है, अब आते हैं क्वेश्चंस। ठीक है, और क्वेश्चंस दोस्तों बहुत सारे हैं और बहुत सारे इंपॉर्टेंट भी हैं ये सारे। तो आप लोगों को क्या करना है, जिस भी क्वेश्चन का मैं आंसर पूछूंगा, आपको जितने क्वेश्चंस मैंने इससे पहले कराए हैं उनमें से अगर कोई सा भी क्वेश्चन का आंसर आता होगा नीचे कमेंट बॉक्स में बताते हुए चलिएगा, ऐसे और भी अच्छी तैयारी हो जाती है। तो क्वेश्चन आता है सबसे पहले रजत क्रांति यानी कि silver revolution is associated with, आपको तीन सेकंड हर एक क्वेश्चन में दिए जाएंगे, आंसर बताइएगा। तो ग्रीन रिवॉल्यूशन दोस्तों संबंधित है एग से, ठीक है, पोल्ट्री प्रोडक्शन से, तो right answer is option D. दूसरा क्वेश्चन है नीली क्रांति के जनक, और देखिए अगर आपको इसकी पीडीएफ लेनी है फिर किसी भी क्लास का लिंक देखना है या किसी भी डायरेक्ट वीडियो को लिंक चाहिए आप लोगों को, तो टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। Saurabh Malik ऑफिशियल के नाम से Telegram Channel है, Saurabh Malik ऑफिशियल, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा या फिर डायरेक्टली सर्च कर सकते हैं जाकर टेलीग्राम पे, वहां पे आपको सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों, नीली क्रांति के जनक कौन है? बिल्कुल दोस्तों यहाँ पे हो जाएगा फादर ऑफ ब्लू रिवॉल्यूशन। तो father of blue blue revolution दोस्तों कौन है? हीरालाल चौधरी, ठीक है। और देखिए दोस्तों एक तो हीरालाल चौधरी हैं और एक और है अरुण कृष्ण नान, इनका नाम हो जाएगा। एक और मैं लिख देता हूं यहाँ पे डॉक्टर अरुण, डॉक्टर अरुण, ठीक है। ये क्योंकि आप लोग सोचोगे कि सर आपने तो गलत पढ़ा दिया, गलत नहीं है, ये दोनों ही हैं, ठीक है ना। क्वेश्चन है ग्रे क्रांति से जुड़ी है, ग्रे आपको बताना है, अभी बता के आया हूं मैं पीछे। तो grey revolution is associated with, बिल्कुल सही आंसर है फर्टिलाइजेशन, उर्वरक क्रांति से हो जाएगा, ठीक है, ग्रे रिवॉल्यूशन संबंधित। सिल्वर फाइबर, फाइबर आ गया, इसमें ध्यान से सुन के आंसर लगाइएगा। सिल्वर फाइबर क्रांति किससे संबंधित है? देखिए सिल्वर फाइबर क्रांति जो है ये संबंधित है दोस्तों ऑप्शन सी यानी कि कॉटन प्रोडक्शन से, कॉटन उत्पादन से संबंधित है। आता है नेक्स्ट, भारत में गुलाबी क्रांति के जनक, भारत में गुलाबी क्रांति के जनक कौन है? तो भारत में गुलाबी क्रांति के जनक है दुर्गेश पटेल, ये आप लोगों को याद रखना है। नीली क्रांति से जुड़ी है, नीली क्रांति किससे जुड़ी है दोस्तों? तो नीली क्रांति जुड़ी है आपकी फिश प्रोडक्शन से। वेरी गुड। क्वेश्चन आता है भारत में स्वर्ण क्रांति के जनक, father of golden revolution in India, father of golden revolution in India. दोस्तों नाइट राइट क्वेश्चन हो जाएगा निरपक तुझे तुतेज, यानी कि राइट आंसर हो जाएगा ए राइट आंसर। तो ये आप लोगों को याद रखना है। हरी क्रांति से जुड़ी है ग्रीन रिवॉल्यूशन एसोसिएट विद, तो ग्रीन रिवॉल्यूशन एसोसिएट है दोस्तों फूड ग्रेन प्रोडक्शन से, उत्पादन खाद्य उत्पादन से। अगला आता है भारत में रजत क्रांति के जनक। भारत में रजत क्रांति के जनक कौन है, यानी कि सिल्वर रिवॉल्यूशन के। तो सिल्वर रिवॉल्यूशन के जो जनक है वो इंदिरा गांधी जी हो जाएंगे। Right answer is option C. दोस्तों पीली क्रांति खालिस्तान से जुड़ी है। पीली क्रांति किससे जुड़ी है? तो देखिए पीली क्रांति दोस्तों है आपकी ऑयल सीड्स प्रोडक्शन से संबंधित। तो right answer is option C, ये आप लोगों को याद रखना है। काली क्रांति खालिस्तान से जुड़ी है दोस्तों। काली क्रांति का संबंध किससे है? तो देखिए काली क्रांति का जो संबंध है वो किससे हो जाएगा? पेट्रोलियम प्रोडक्शन से। Black revolution is associated with petroleum production, ये आप लोगों को याद रखना है। क्वेश्चन है भारत में लाल क्रांति के जनक कौन है? भारत में लाल क्रांति के जनक कौन है? तो father of red revolution, father of Bharat में लाल क्रांति के जनक दोस्तों कौन है? तो right answer is Vishal Tiwari. क्या हो जाएगा? विशाल तिवारी राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन आता है इंद्रधनुष क्रांति खालिस्तान से जुड़ी है, rainbow revolution is associated with, तो ये संबंधित हो जाएगा किससे? बिल्कुल दोस्तों holistic development of agriculture sector, यानी कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। क्वेश्चन आता है दोस्तों विश्व में हरित क्रांति के जनक, विश्व में हरित क्रांति के जनक father of green revolution in the world, father of green revolution in the world. तो मैंने वर्ल्ड में पूछा है, अगर मैं पूछता इंडिया में तो कौन हो जाता?
दोस्तों नॉर्मन बोरलॉग हो जाएंगे वर्ल्ड में, और अगर मैं इंडिया में पूछूं तो एम एस स्वामीनाथन इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा भाई। गुलाबी क्रांति खालिस्तान से जुड़ी है दोस्तों, गुलाबी क्रांति, तो pink revolution is associated with प्याज उत्पादन, झींगा उत्पादन से संबंधित है, ठीक है। क्वेश्चन आता है श्वेत क्रांति के जनक, श्वेत क्रांति के जनक कौन है, यानी कि व्हाइट रिवॉल्यूशन के जनक कौन है दोस्तों? तो doctor Verghese Kurien right answer हो जाएगा, doctor Verghese Kurien is the right answer. Question आता है भूरी क्रांति खालिस्तान से जुड़ी है, भूरी क्रांति किससे जुड़ी है दोस्तों? लेदर नॉन कॉन्वेंशनल यानी कि कोको प्रोडक्शंस, यानी कि डी राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। लाल क्रांति खालिस्तान से जुड़ी है, तो देखिए लाल क्रांति red revolution is associated with, red revolution is associated with, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मांस और टमाटो का उत्पादन, यानी कि मीट एंड टमाटो प्रोडक्शन से संबंधित है रेड रिवॉल्यूशन। काफ़ी इजी था ये। क्वेश्चन है सदाबहार क्रांति खालिस्तान से जुड़ी है, सदाबहार क्रांति खालिस्तान से जुड़ी है दोस्तों, तो ये आपका होने वाला है क्या? कृषि का विकास से, डेवलपमेंट ऑफ एग्रीकल्चर से। अगला क्वेश्चन है स्वर्ण फाइबर क्रांति यानी कि golden fibre revolution is associated with, तो देखिए golden fibre revolution is associated with, तो इस क्वेश्चन का दोस्तों सही आंसर हो जाएगा जूट उत्पादन से, ठीक है, जूट उत्पादन राइट आंसर हो जाएगा। दूसरी हरी आ, हरित क्रांति खालिस्तान से जुड़ी है दोस्तों, दूसरी हरित क्रांति खालिस्तान से जुड़ी है, तो ये जुड़ी है किससे? प्रोटीन युक्त दलहन, ठीक है, प्रोटीन युक्त दलहन यानी कि प्रोटीन रिच पल्सेस से, तो राइट आंसर इज ऑप्शन है। दोस्तों गोल क्रांति खालिस्तान से जुड़ी है, गोल क्रांति, बिल्कुल आप लोग आंसर कर सकते हैं इस क्वेश्चन का, काफ़ी इजी है। तो गोल क्रांति जुड़ी है किससे? आलू उत्पादन से, ठीक है, आलू उत्पादन यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, पोटैटो प्रोडक्शन से। क्वेश्चन आता है दोस्तों श्वेत क्रांति वाइट रिवॉल्यूशन खालिस्तान से जुड़ी है, बहुत इजी हो गया, मिल्क और डेयरी प्रोडक्ट से दोस्तों, यानी कि सी राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन आता है स्वर्ण यानी कि golden revolution is associated with, तो गोल्डन रिवॉल्यूशन आपसे ऐसे ही पूछा जाएगा, या तो अकेला आपको सॉरी मनी नहीं हो जाएगा या हनी हो जाएगा <laughs> शहद, ठीक है, एच कर लीजिएगा।
तो golden revolution is associated with honey, fruit production और ओवरऑल हॉर्टिकल्चर, यानी कि all the above right answer होगा, ठीक है ना। और ये आपका भगवा क्रांति खालिस्तान से संबंधित है, सेफ्रॉन रिवॉल्यूशन। तो देखिए saffron revolution is associated with solar energy से दोस्तों। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। तो यह आप लोगों को याद रखना है, ठीक है। और देखिए इसी प्रकार से दोस्तों बहुत कुछ चीज़ें मैं आपको कवर करा रहा हूं, आप लोग भी थोड़ा रेगुलर रहा करें और वीडियो को देख लिया करें। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सुबह छः बजे एक क्लास आपको रेगुलर मिल रही है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट। और देखिए गाइज एक बहुत ही अच्छा फीचर जो कि Unacademy पर आपको मिल जाता है, जहां पे आप रिपोर्ट कर सकते हैं कोई भी inappropriate content in the video. मतलब वीडियो में आपको कुछ भी ऐसा लगता है जो कि स्टडी से रिलेटेड नहीं था, तो आप उसको रिपोर्ट करके अपना प्राइज़ विन कर सकते हैं, ठीक है। नीचे ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक फॉर्म मिल जाएगा जिसमें आप ये चीज़ें भेज के, और जो सबसे पहले भेजेगा उसको प्राइज़ मिलेगा, ठीक है। बाकी thank you so much guys, channel को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, पीडीएफ भी आप डाउनलोड कर सकते हैं, बेल आइकन को ऑन रखिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भूलिएगा मत, ठीक है। और देखिए Unacademy पर मेरी दो स्पेशल क्लासेस हो रही है, इसके बारे में मैं बता देता हूँ। एक तो दिन में होती है दोस्तों ढाई बजे, ठीक है, और एक होती है रात को ग्यारह बजे। दोनों ही इंपॉर्टेंट है और दोनों क्लासेस को आप कैसे देख पाओगे, नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरी प्रोफाइल का लिंक आपको मिल जाएगा, Unacademy प्रोफाइल का लिंक, उस पर क्लिक करना है, फॉलो कर लेना है और फॉलो करते ही आपके पास नोटिफिकेशंस आने स्टार्ट हो जाए हो जाएंगे, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you so much.